पवन मिश्रा और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे role and functions of National Council for Teacher Education, जिसको शॉर्ट में NCTE भी बोलते हैं और हिंदी में इसको हम कहते हैं राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद। तो इसके नाम से ही पता चल रहा है कि एक National Council for Teacher Education की एक इस तरह का इंस्टीट्यूशन है जो किस पर काम कर रहा है, टीचर एजुकेशन पर। टीचर एजुकेशन में क्या क्या चीज़ें आती हैं, करिकुलम आ जाता है, रूल्स एंड रेगुलेशन आ जाते हैं, एफिलिएशन आ जाता है, तो टीचर्स की एलिजिबिलिटी, तो ये सारी चीज़ें जो है देख रेख करना, रूल्स रेगुलेशन बनाना, तो ये NCTE का काम है। तो आज हम इस वीडियो लेक्चर में देखेंगे कि NCTE के क्या-क्या रोल और उसका, उसके क्या-क्या रोल हैं, क्या-क्या फंक्शंस हैं। तो हम शुरू करते हैं। NCTE का लोगो है और अगर हम स्टार्टिंग की बात करें तो NCTE, अ, नाइनटीन, अ, 1995 से पहले, मतलब 1973, अ, से लेकर 1995 तक ये NCERT में, अ, क्या था कि NCERT में एक एडवाइजरी बॉडी थी, एक सलाहकार निकाय था, जो जिसका काम क्या था कि टीचर एजुकेशन के संबंध में, टीचर एजुकेशन के रिगार्डिंग ये सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट को ये एडवाइस देता था, सलाह देता था कि किस तरह से टीचर एजुकेशन को और बेहतर बनाया जा सकता है। तो 1995 से पहले NCERT में एक एडवाइजरी बॉडी थी जो टीचर एजुकेशन को लेकर सेंट्रल और गवर्नमेंट को ये एडवाइस देता था। लेकिन इसने अपना काम तो बहुत अच्छे से किया, लेकिन फिर भी, अ, टीचर एजुकेशन में जो हम कह सकते हैं जो धांधली है, जो क्वालिटी है, उसको वो मेंटेन नहीं कर पाया और उसको मेंटेन करने में एक तरह से नाकाम रहा। तो आगे चलकर जब 1986 की जो पॉलिसी आई, तो 1986 की पॉलिसी में ये बात कही गई कि अगर हमें टीचर एजुकेशन को और अच्छा बनाना है, उसमें हमें इम्प्रूवमेंट लाना है, उसकी क्वालिटी को बढ़ाना है, तो एक ऐसा इंस्टीट्यूशन होना चाहिए जो टीचर एजुकेशन की देखरेख करे, उसके, उसको और बेहतर बनाने का प्रयास करे। तो इसलिए आगे चलकर, अ, 1993 में एक NCTE Act 1993 पास हुआ और उसके बाद, अ, 17 अगस्त 1995 को, अ, NCTE को एक स्टेटरी बॉडी के रूप में स्थापित किया गया और इस तरह से NCTE की स्थापना हुई। तो NCTE 1995 से पहले क्या था कि NCERT में एक एडवाइजरी बॉडी था, ठीक है, जो सलाह सजेशन देता था, इसके पास इतनी अथॉरिटी पावर नहीं थी। लेकिन आगे चल के 1993 में, अ, NCTE Act 1993 पास हुआ और 1995 से इसको एक स्टेटरी बॉडी के रूप में इसको मान्यता दी गई और इसको पावर दी गई कि टीचर एजुकेशन के रिगार्डिंग में पॉलिसी बनाना, करिकुलम डिजाइन करना, रूल्स एंड रेगुलेशन बनाना, टीचर्स की एलिजिबिलिटी डिसाइड करना, तो इस सारा का सारा जो, अ, रिस्पॉन्सिबिलिटी थी ये NCTE को दे दी गई।
अब हम इसके रोल एंड फंक्शंस की बात करते हैं कि NCTE के रोल एंड फंक्शन, फंक्शंस क्या क्या हैं, कार्य और भूमिका क्या क्या है। तो इसकी कार्य भूमिका क्या है, शिक्षक शिक्षा के विभिन्न पहलुओं से संबंधित सर्वेक्षण और अध्ययनों को प्रकाशित करना, कि टीचर एजुकेशन के रिगार्डिंग जो भी सर्वे है या जो भी स्टडीज़ है उसको क्या करना है, उसको पब्लिश करना है। कि हमारे देश में अक्सर बहुत सारे आपने देखा होगा रिसर्च, अलग-अलग फील्ड में रिसर्च होते हैं, तो टीचर एजुकेशन के फील्ड में जो रिसर्च हो रहा है ऐसे सर्वेस को, ऐसे रिसर्च को पब्लिश करना। उसके बाद make recommendation to the central and state government, university, university grant commission and recognise institution in the matter of preparation of suitable plans and programmes in the field of teacher education, की शिक्षक शिक्षा के क्षेत्र में उपयुक्त योजनाओं और कार्यक्रमों के लिए केंद्र सरकार, राज्य सरकार, विश्वविद्यालयों और यूजीसी विश्वविद्यालय अनुदान आयोग और मान्यता प्राप्त संस्थानों को सिफारिश करना कि इन संस्थानों को स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट है, यूनिवर्सिटीज़ हैं, जो एफिलिएटेड इंस्टीट्यूशन इनको बताना, इनको सजेशन देना कि किस तरह से टीचर एजुकेशन को और बेहतर तरीके से बना सकते हैं। तो इसके लिए रूल्स बनाना, रेगुलेशन है, गाइडलाइंस है, ये सारा काम जो है किसका है, NCERT का है, सॉरी NCTE का है। Coordinate and monitor teacher education and its development in the country, कि देश में शिक्षक शिक्षा और उसके विकास का समन्वय और निगरानी करना, कि पूरे देश भर में जितने भी इंस्टीट्यूशन टीचर एजुकेशन से रिलेटेड हैं तो क्या करना है, टीचर एजुकेशन जो है उसको आ, आगे बढ़ाने का प्रयास करना है और जो इस तरह के इंस्टीट्यूशंस हैं उनकी निगरानी करना है कि अपना काम वो ठीक से कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। ठीक है, किसी व्यक्ति को विद्यालय या कोई महाविद्यालय मतलब स्कूल कॉलेज अगर उसको खोलना है, ठीक है, तो उसके लिए वो क्या कर सकता है, मान्यता प्राप्त संस्थानों में शिक्षक के रूप में अगर आवेदन करने के लिए न्यूनतम योग्यता के संबंध में दिशा निर्देश निर्धारित करना। मतलब कोई व्यक्ति अगर इस तरह के टीचर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन खोलना चाहता है या कोई स्कूल खोलना चाहता है तो उसकी जो बेसिक रिक्वायरमेंट क्या होगी, एक स्कूल खोलने के लिए क्या रिक्वायरमेंट होनी चाहिए, क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, वो उसकी वो जो ये चीज़ है ये डिसाइड करना किसका काम है, इसके मतलब जो गाइडलाइंस ये NCTE का काम है। NCTE अगर मान लो आपको कोई टीचर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन खोलना है, स्कूल खोलना है, तो NCERT के कुछ गाइडलाइंस हैं कि अगर स्कूल खोलना चाहते हैं या कॉलेज खोलना चाहते हैं तो आपको इन प्रोसीजर्स को फॉलो करना पड़ेगा, ये बात माननी पड़ेगी। अगर आप उन चीज़ों को मानते हैं, उनकी रिक्वायरमेंट को पूरा करते हैं, तब तो आप खोल सकते हैं और NCERT आपको एफिलिएशन मतलब आपको परमिशन देगा। अगर आप नहीं करते तो फिर N C R, NCTE आपको परमिशन नहीं देगा।
उसके बाद अगर हम देखते हैं कि lay down norms for any specific category of courses और training in teacher education including the minimum eligibility criteria for admission and the method of selection of candidates, duration of the course, course content and mode of curriculum. कि शिक्षक शिक्षा के पाठ्यक्रम या प्रशिक्षण की किसी भी श्रेणी के लिए मानदंड निर्धारित करना, कि अलग-अलग श्रेणी जैसे बात करते हैं, प्राइमरी टीचर है, सेकेंडरी टीजीटी, पीजीटी या यूनिवर्सिटी लेवल पे, तो किसी भी श्रेणी के लिए टीचर्स की एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए, अलग-अलग कैटेगरी के लिए अलग-अलग जो कोर्स हैं उनके लिए किस तरह का जो करिकुलम होना चाहिए, ठीक है। जो बच्चा इन कोर्सेज में एडमिशन लेता है तो उसको उसके मिनिमम क्या क्राइटेरिया होना चाहिए, तो ये सारी चीज़ें हैं। सिलेक्शन मेथड क्या होना चाहिए, मेरिट के थ्रू बच्चा जाएगा या एंट्रेंस के थ्रू जाएगा, कोर्स की ड्यूरेशन क्या होनी चाहिए, कंटेंट क्या होना चाहिए, तो ये सारा जो काम है ये डिसाइड करना ये किसका काम है, ये NCTE का काम है। और उसके बाद अगर हम देखते हैं lay down guidelines for compliance by recognise institutions for starting new college और training and for providing physical and instructional facilities, staffing pattern and staff qualification, की मान्यता प्राप्त संस्थानों को नए पाठ्यक्रम या प्रशिक्षण शुरू करने के लिए और शारीरिक व शिक्षण सुविधाएँ, निकाय स्वरूप और निकाय योग्यता आदि के अनुपालन के लिए दिशा निर्देश जारी करना। कि जब भी इस तरह का कोई इंस्टीट्यूशन खुलता है टीचर एजुकेशन, ठीक है, तो बेसिक रिक्वायरमेंट क्या होनी चाहिए, फिजिकल फैसिलिटीज़ क्या होनी चाहिए, टीचर्स की क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, ठीक है, तो ये सारी जो चीज़ें हैं, ये जो गाइडलाइंस है, ये कौन बना रहा है, ये NCTE बना रहा है। इसके अलावा lay down standard in respect of examination leading to teacher education qualification, criteria for admission to such examination and scheme of courses और ट्रेनिंग, कि शिक्षक शिक्षा योग्यता से संबंधित प्रवेश परीक्षाओं, पाठ्यक्रम और प्रशिक्षण की योग्यता के संबंध में मानक निर्धारित करना। कि इस तरह के जो कोर्स हैं उनके, जैसे हम अभी हमने बात की कि एंट्रेंस एग्ज़ाम किस तरह के होने चाहिए, करिकुलम क्या होना चाहिए, ठीक है, और अगर हम इसके अलावा हम बात करते हैं कि ट्रेनिंग की बात करते हैं, ट्रेनिंग कैसी होनी चाहिए, तो इस संबंध में जो है जो गाइडलाइंस है वो NCTE बनाता है। To give guidelines regarding tuition fee and other fees chargeable to recognise institution, कि फीस, ट्यूशन फीस कितनी होनी चाहिए, अदर चार्जेस कौन-कौन से होने चाहिए, तो ट्यूशन फीस और जो अदर फीस है इसके रिगार्डिंग भी जो गाइडलाइंस है वो टाइम टाइम पे जितने भी teachereducationinstitution है उनको ये देता रहता है। Plus promote and conduct innovation and research in various areas of teacher education, की शिक्षक शिक्षा के विभिन्न क्षेत्रों में क्या कर रहा है, नवाचार और अनुसंधान को बढ़ावा दे रहा है, इनोवेशन एंड रिसर्च को बढ़ावा दे रहा है, संचालित कर रहा है। और इसके अलावा समय-समय पर मान्यता प्राप्त संस्थानों में परिषद द्वारा निर्धारित मानदंडों, दिशा निर्देशों और मानकों के कार्यान्वयन की समीक्षा करना और उपयुक्त सलाह देना कि examine and review periodically the implementation of the norms, guidelines and standard laid down by the council and to suitably advise the recognise institution कि चाहे इनके नॉर्म्स को, रूल्स को लेकर, गाइडलाइंस को लेकर ये टाइम टाइम पे क्या कर रहा है कि जो इसे इसके अंडर में जितने भी इंस्टीट्यूशन है टीचर एजुकेशन को के, उनको टाइम टाइम पे एडवाइस देता रहता है। और मान्यता प्राप्त जितने भी संस्थान हैं, एफिलिएटेड इंस्टीट्यूट हैं, उनकी अकाउंटेबिलिटी, जवाबदेही बढ़ाने के लिए क्या कर रहा है आ, कि उपयुक्त मूल्यांकन प्रणाली, मानदंड और तंत्र विकसित करना। तंत्र किस तरह का वहाँ का मैनेजमेंट होना चाहिए, किस तरह का शासन होना चाहिए, उनको कैसे आ, काम करना चाहिए, ठीक है। तो evolve suitable performance appraisal system, norms and mechanism for enforcing accountability on recognise institutions. Identifies recognized institution and set up new institution for teacher development program. कि सबसे पहले क्या करना है, मान्यता प्राप्त संस्थानों की पहचान करना है और उसके बाद शिक्षक शिक्षा विकास कार्यक्रमों के लिए नए संस्थान भी स्थापित कर सकते हैं। तो जो ऑलरेडी जो इंस्टीट्यूशन है उनकी पहचान करना, ये देखना कि वो अपना काम ठीक से कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, और इसके अलावा टीचर एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए नए इंस्टीट्यूशन को भी खोलना। Take all necessary step to prevent commercialisation of teacher education कि शिक्षक शिक्षा के व्यवसायीकरण को रोकने के लिए आवश्यक कदम उठाना ताकि इसका व्यवसायीकरण ना हो सके। और 2014 में NCTE ने आ, क्या किया था कि शिक्षक शिक्षा कार्यक्रमों के लिए इसने कुछ नए दिशा निर्देश दिए थे, तो हम उसकी बात करेंगे कि NCTE notified revise regulation and norms and standard on November 28 2014 for the following teacher education programme. तो कौन-कौन से टीचर एजुकेशन प्रोग्राम्स को इसने इंट्रोड्यूस किया था, तो हम देखते हैं। आ, सबसे पहले DPSC की बात करते हैं, diploma in pre school education, diploma in elementary education DElEd। तो DPSC जो बच्चे जो होते हैं, जो प्री स्कूल जो होते हैं, केजी नर्सरी, उनके लिए DElEd जो होता है ये प्राइमरी टीचर्स की फर्स्ट से लेकर फिफ्थ क्लास या एट्थ क्लास आप कह सकते हैं अगर आप ग्रेजुएट हो तो। Bachelor of elementary education BElEd जो फोर ईयर का होता है, bachelor of education BEd, master of education MEd, diploma in physical education D D P Ed, bachelor of physical education B P Ed, master of physical education M P Ed, diploma in arts education visual art, ठीक है, इसमें डिप्लोमा। तो ये प्रोग्राम जो थे ये रिकग्नाइज बाय NCTE कि इन प्रोग्राम को NCTE ने मान्यता प्राप्त दी की थी 2014 में।
इसके अलावा डिप्लोमा इन आर्ट्स एजुकेशन और four year integrated program leading to B A B Ed B S C B Ed जो आपने सुना होगा, और B Ed three year part time, B Ed M Ed three year integrated program अगर आप साथ में करते हो तो जैसे अभी देखते हैं बी एड एम एड दो दो साल के हैं लेकिन साथ में करते हैं तो वन ईयर, इस तरह के गाइडलाइंस इसने दिए, प्रोग्राम्स रिकग्नाइज बाय NCTE। तो आज के इस वीडियो लेक्चर में आपने देखा कि NCTE क्या है, National Council for Teacher Education की 1973 से लेकर 1995 तक NCERT में एक एडवाइजरी बॉडी के रूप में काम करता था, एडवाइस देता था, लेकिन 1995 में इसको पूरी पावर दी गई कि आप टीचर एजुकेशन को अच्छा करने के लिए आपको पूरी पावर है, आप अपने हिसाब से इसके गाइडलाइंस बनाओ, रूल्स एंड रेगुलेशन बनाओ, जो भी इंस्टीट्यूशन टीचर एजुकेशन के रिगार्डिंग है उनको कंट्रोल करो, टाइम टाइम पे उनको देखते रहो। और टीचर एजुकेशन के से रिलेटेड जो आप प्रोग्राम, नए नए जो प्रोग्राम्स हैं लेके आओ, जितने भी इंस्टीट्यूशंस हैं आप उनके लिए गाइडलाइंस जारी करो, ठीक है, करिकुलम डिसाइड करो क्या करिकुलम होना चाहिए, अलग अलग लेवल पे टीचर्स की एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए, किस कोर्स के लिए क्या करिकुलम होना चाहिए। तो ये जो सारी चीज़ें हैं टीचर एजुकेशन के रिगार्डिंग ए टू जेड, इस सारी जो रूल्स बनाना, रेगुलेशंस है, एलिजिबिलिटी है, इस सारा किसका काम है, ये NCTE का काम है। तो आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो आप ज़रूर अपनी राय दें, आप कमेंट करें और बताएं। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।